दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको मैं अटल हूँ इस फिल्म के ट्रेलर का रिव्यू बताने जा रहा हूँ, जो कुछ ही घंटों पहले रिलीज़ किया गया है। इस ट्रेलर के रिव्यू को शुरू करने से पहले मैं साफ कर देना चाहता हूँ कि मुझे पंकज त्रिपाठी की एक्टिंग पर, उनकी अभिनय प्रतिभा पर कोई संदेह नहीं है और आज के अगर सबसे बेहतरीन एक्टर्स की बात की जाए तो वो टॉप थ्री की लिस्ट में आते हैं। लेकिन मुझे इस ट्रेलर को देखने के बाद ऐसा लगता है कि इस कैरेक्टर के लिए उनका चुनाव गलत हो गया है। कहने का मतलब ये नहीं है कि पंकज त्रिपाठी के अभिनय में कोई खोट है, लेकिन उनका जो परसोना है वो अटल जी के परसोना पर बिल्कुल भी फिट नहीं बैठ रहा है। जब पर्दे पर पंकज त्रिपाठी आते हैं अटल बिहारी वाजपेयी बनकर तो कन्विंसिंग नहीं लगते हैं। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, एम एस धोनी की बायोपिक में सुशांत ने जब रोल किया था एम एस धोनी का, तो वो बहुत कन्विंसिंग लग रहे थे। वो लग रहा था उन्हें देखकर कि ये शायद धोनी ही हैं, और यही वो कमी है जो हमें मैं अटल हूँ के प्रोमो में दिखाई दे जाती है, जिसमें जैसे ही पंकज त्रिपाठी पर्दे पर आते हैं वो हमें ये कन्विंस नहीं कर पाते हैं कि वही अटल बिहारी वाजपेयी हैं। और बायोपिक्स के साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है कि वो या तो बहुत रियल लगती हैं और अगर रियल नहीं लगती तो बहुत कैरिकेचरिश लगती हैं, जैसा कि इस फिल्म में और किरदार जब दिखते हैं। मुरली मनोहर जोशी और लालकृष्ण आडवाणी का भी किरदार है इसमें। एक प्रोमो में दृश्य है जहां पर तीनों एक टेबल पर बैठे हुए हैं और उसको देखकर साफ लग रहा है कि ये बहुत ही कमज़ोर कोशिश है ये कन्विंस कराने की कि ये अटल बिहारी वाजपेयी बैठे हैं, ये लाल कृष्ण आडवाणी बैठे हैं, या मुरली मनोहर जोशी बैठे हैं। मैं आपको दावे के साथ यकीन दिला सकता हूं कि जब ये फिल्म पर्दे पर रिलीज़ होगी, लोग पंकज त्रिपाठी के अभिनय में तो कोई खोट नहीं निकाल पाएंगे, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि इसकी कास्टिंग करते वक्त अगर कुछ और बातों का खास ख्याल रखा जाता तो ये फिल्म किसी हद तक कन्विंसिंग लग सकती थी, लेकिन अफसोस ये है कि ऐसा लग नहीं रहा है। यानी जब आप मैं अटल हूं का प्रोमो देखते हैं तब आपको पंकज त्रिपाठी दिखाई देते हैं, अटल बिहारी वाजपेयी नहीं दिखाई देते। हो सकता था कि किसी और एक्टर का चयन किया जाता, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि एक बहुत बेहतरीन जो एक्टर हो वो कोई भी रोल कर सके। कितना ही बेहतरीन कोई एक्टर क्यों ना हो, लेकिन उसकी भी अपनी एक सीमाएं होती हैं, अपनी लिमिटेशंस होती हैं, और उन लिमिटेशंस के बाहर जाकर वो अभिनय नहीं कर सकता। तो कुल मिलाकर मुझे लगता है कि ये फिल्म एक डिसअपॉइंटमेंट साबित हो सकती है। अगर आप ये देखने जा रहे हैं कि आपको पर्दे पर अटल बिहारी वाजपेयी दिखाई देंगे, माफ़ कीजिएगा, मुझे नहीं लगता कि ये फिल्म वो जादू क्रिएट कर पाएगी। बाकी जब रिलीज़ होगी तब इसका रिव्यू किया जाएगा, लेकिन जो ट्रेलर देखकर, प्रोमो देखकर जो फर्स्ट थॉट्स आ रहे हैं वो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आपने भी इसका प्रोमो देखा है तो उसके बाद आपकी क्या प्रतिक्रिया है, आपके क्या रिएक्शन है, क्या आपको भी ऐसा ही लगता है या आपको जो लग रहा है वो मेरे से अलग है, वो आप मेरे वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।